Housewife, गृहिणी। औरत सिर्फ गृहिणी नहीं, उसी का काम मकान को घर बनाना होता है। लेकिन फिर भी आपने अक्सर घरों में ये सुनते देखा होगा या रिलेटेबल भी होगा, आप लोगों के साथ में भी कभी ना कभी हुआ ही होगा। खाली खाना ही तो बनाना है, बाकी दिन भर तो कुछ भी काम नहीं रहता, आराम ही आराम है। औरतों के बड़े मज़े हैं। आदमी को देखो, सुबह से जाएंगे और शाम को थके हारे आएंगे और फिर भी घर पर आने के बाद में भी चै चूँ चै चूँ, है ना। ऐसा कई बार आपको भी शायद सुनने को मिला हो। Housewife the most underrated job. Hello and welcome back to the channel. नमस्ते दोस्तों, राधे राधे। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होगे, खुश होगे और बिल्कुल मज़े में होगे। जो मैंने ये बात कही है, मैंने ऐसे ही नहीं कही। आज मैं एक शॉर्ट मूवी देख रही थी। शॉर्ट मूवीज़ कौन-कौन देखता है पहले तो ये बताइएगा, और अगर देखते हो तो ये वाली मूवी आप ज़रूर देखिएगा, housewife the most underrated job. बहुत ही अच्छी, आप लोगों को कहीं ना कहीं अपने आप से रिलेटेबल लगेगी। मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी, मैं रिकमेंडेड करूँगी कि आप लोग भी देखिए। तो यहाँ पर मैं बस बॉटल्स को धो कर के उनको मैंने भरा है, तो एक दो दिन एक दो दिन में धो कर के इस तरह से भर देती हूँ। इससे बॉटल्स भी साफ़ रहती है, क्योंकि हाथ चिकने और ऐसे कैसे भी हाथ होते हैं लगा ही देते हैं घर में सब लोग, तो फिर मैं उनको टाइम टू टाइम धोती रहती हूँ। और वैसे भी मैं अभी ना कुछ दिन से पूजा पे नहीं थी, तो फिर उसके बाद में मैं अपने पूरे घर को है ना थोड़ा सा शुद्ध करती हूँ इस तरह से धो करके। वो कहते हैं ना थर्ड डे ना धोवन के समान रहकर चौथे दिन शुद्ध होना, बस वही। तो मैं पूरे घर में जितनी भी चीज़ें होती हैं जो मतलब भगवान से, स्पेशली भगवान से रिलेटेबल, तो उनको तो मैं सबको धो धा के और फिर यूज़ में लेती हूँ। तो यहाँ पर बस वही कर रही थी। ये बास्केट भी धो दी है क्योंकि अब इसके अंदर मैं फ्रूट्स को रखूँगी और फ्रूट्स से ना भगवान के भोग में भी लगते हैं। तो मैं यहाँ पर ना धो लाई थी, उसके बाद ही मैं यहाँ पर इसके अंदर ना कागज़ बिखा ना बिछा दूँगी नीचे की साइड पे। इससे ना फ्रूट्स सही रहते हैं, हवा भी लगती रहती है और मॉइस्चर है ना वो भी सोखते रहते हैं कागज़। कागज़ की जगह आप न्यूज़पेपर भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं कागज़ का यूज़ करती हूँ। हर्षित की है ना लास्ट ईयर की कॉपियाँ होती हैं ना वो पड़ी रहती हैं, तो उन्हीं का मैं यूज़ कर लेती हूँ। <laughs> और ये आलू नहीं है, चीकू है।
तो यहाँ पर बस मैंने ना इनको इधर फिल कर लिया है। औरत ना जाने ना घर में ना कितने सारे काम करती है ना, और फिर भी आदमियों को यही लगता है कि ना औरतें कुछ काम नहीं करती, घर में पड़ी रहती हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ टंकी धो रही हूँ क्योंकि कल पानी आएगा तो मैं इस टंकी में भरा लूँगी, मज़ी मज़ा ही रहेगी, सही रहेगी। तो इससे ही फिर भगवान के तो एक दो दिन है ना इसी से पूजा करूँगी, क्योंकि है ना फिर मैं जो वो होते हैं ना चरी, हमारे यहाँ तो चरी बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर हाँ कलशिया कलशिया बोलते हैं <laughs> यूपी में। तो आपके यहाँ क्या बोलते हैं, चरी की कलशिया बताइएगा हमारे जयपुर में है ना। मैं चरी चरी बोलती थी तो ये है ना हर्षित के पापा मुझ पर बहुत हँसते थे। खैर यहाँ पे मैंने है ना इसको माज दिया है, सुबह के लिए तैयार कर दिया है, क्योंकि पानी आता है तो आप सबको पता ही है, मैंने इतनी बार बताया है कि आगरा में है ना पानी जो आता है ना वो इतना साफ़ नहीं आता, तो हम क्या करते हैं कि बोतल ले लेते हैं, तो फिर उसी का हम यूज़ करते हैं खाने में और ना पीने में, खाना बनाने में और पीने में। बाकी बर्तन कपड़े तो हम उससे धो लेते हैं, नल जो आता है उससे। तो यहाँ पर ना अभी अच्छे से ना पोछा लगा लूँगी। जब मैं इस तरह से टंकी वंकी धोती हूँ ना तो फिर एक दिन छोड़कर एक दिन आता है पानी वाला, तो फिर मैं ऐसे जिस दिन आने वाला होता है ना उससे एक दिन पहले ये सारी चीज़ें करके रखती हूँ, ताकि वो आए तो उसको इतना वेट नहीं करना पड़े, उसी के सामने धो तो अच्छा नहीं लगता है ना। तो यहाँ पर अभी नेक्स्ट डे है, सुबह है, संडे की मॉर्निंग है, और सुबह की मंडे संडे की जो मॉर्निंग होती है ना वो तो बड़ी हेक्टिक होती है। तो वॉशरूम साफ़ करो, बाथरूम साफ़ करो, और मतलब पूरे घर को अच्छे से साफ़ करती हूँ और फिर उसके बाद में नहाती हूँ, तो थोड़ा सा देर हो ही जाता है। तो यहाँ पर अभी मैं ना पराठे बना ले रही हूँ, क्योंकि कल मैंने पत्ता गोभी बनाई थी ना तो वो बच गई थी, तो मैं जब सब्जियाँ बच जाती हैं तो इस तरह से यूज़ में लेती हूँ, पराठे बना लेती हूँ। आप लोग बताइएगा कि आप लोग क्या करते हो अगर सब्जी बच जाती है तो मेरी तरह ही पराठे बना लेते हो या फिर ना खाने के टाइम पर रख देते हो। कई बार मैं खाने के टाइम पर भी रख देती हूँ, ऐसा नहीं है। तो मैंने यहाँ पे पराठा बना लिया है, और जैसे आलू का पराठा बनाओ या कोई भी पराठा बनाओ और आपका अगर फट जाता है ना तो आप एक काम कर सकते हो, बेलते समय ना मतलब भरते हैं ना उस समय ना जो पलोथन होता है ना आटा, कच्चा आटा, वो उसके अंदर बुरक दिया करिए। इससे है ना बिल्कुल भी पराठा देखिए बिल्कुल भी नहीं फटा है इस है ना पत्ता गोभी का। तो इसी तरह से मैं बनाती हूँ, जैसे आलू होते हैं हम बना के रख देते हैं भरता, तो फिर वो पानी छोड़ देता है, तो उसके अंदर ना थोड़ा सा ना आटे का जो होता है ना पलोथन वो डाल दो, तो बस है ना फिर फटते नहीं है, अच्छे से भी ना बिल जाते हैं। तो यहाँ पर अलट पलट करके मैंने अच्छे से सेक लिया है। आप चाहे तो घी में भी सेक सकते हैं, बट मैं तो है ना तेल में ही सेकती हूँ। तो मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से दबा दबा करके है ना सेक लिया है। एक्चुअली वो बैठे हुए हैं नाश्ता करने के लिए, तो मैं इनको है ना जल्दी जल्दी से पराठा सेक करके दे रही हूँ। और अभी सुबह के बाद में मैं आपसे डायरेक्ट मिल रही हूँ शाम के टाइम में। अभी बस मैंने आरती करी है और आरती के बाद में मैं यहाँ पर धूप दिखा रही हूँ। धूप मीन्स सांबरानी कप ना मैंने आपको बताया थी ना, ये लेकर के आए थे, तो वही उनको ही मैं शाम के टाइम में ना शनिवार के दिन ऐसे जला देती हूँ। तो है ना शनिवार को तो मैं जला नहीं पाई थी क्योंकि मैं पूजा वूजा नहीं कर रही थी ना, तो अभी है ना आज संडे है, लेकिन मैं ना जला दिया है मैंने। तो पूरे घर में है ना भगवान जी को दिखा देती हूँ, उसके बाद मैं ना यहाँ पर भी दिखा देती हूँ। तो ये होता है कि है ना देखो अच्छी बुरी नज़र होती है घर पर हर चीज़ की, तो मैं इस तरह से दिखा देती हूँ ताकि है ना घर पर किसी की बुरी नज़र नहीं रहे, भगवान है ना घर में सुख शांति रखे भगवान। तो बस इसी कामना के साथ में मैं इस तरह से कर देती हूँ और इससे है ना वाइब्स अच्छी हो जाती हैं घर की, शुद्ध हो जाता है वातावरण। और मुझे तो इसकी खुशबू इतनी अच्छी लगती है ना कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। तो मैं घर के ना कोने कोने में ना इसको ना जलाती हूँ, मतलब धूप धुआँ दिखा देती हूँ। इसके अलावा जब पूर्णिमा आती है या अमावस्या आती है तब भी मैं ना इसको जला देती हूँ, सही रहता है घर के अंदर। और आप लोग बताइएगा कि बताएगा कि अभी माघ पूर्णिमा गई थी तो किस किस ने ना माघ पूर्णिमा से पूर्णिमा के व्रत उठाए हैं, बताइएगा। मेरा बड़ा मन था लेकिन मैं ना उठाने के उसमें नहीं थी, तो फिर मैंने उठाए नहीं। मैंने बोला जैसी प्रभु की है ना मर्ज़ी। और वैसे भी जब से मैंने एकादशी के व्रत स्टार्ट किए ना तब से मैंने सारे व्रत छोड़ दिए हैं। मैंने अष्टमी का व्रत करती थी तो उसका मैंने उद्यापन कर ही लिया था। तो यहाँ पर ना अभी मेरे पास फ्लावर्स रखे थे और जब मेरे पास फ्लावर्स होते हैं ना तो मैं इस तरह से है ना उर्ली बना लेती हूँ। मतलब मेरे पास वैसे उर्ली है नहीं है, लेकिन मैं इस तरह से ये डोंगा है मेरे पास छोटा सा, तो इसी के अंदर फ्लावर्स डाल करके और अपने दरवाजे पर रख करके आ जाती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है इस तरह से घर को सजाना। तो शाम के टाइम में ना होते हैं तो कर लेती हूँ, अदरवाइज़ कोई बात नहीं, नहीं करती हूँ। सो, अभी मैं बना रही हूँ कृषु के लिए हलवा। तो शाम के टाइम में उनके लिए कुछ छोटा मोटा सा कुछ बना देती हूँ। एक्चुअली पूरी थाली तो नहीं लगाती हूँ, पूरी थाली तो मैं ना सुबह के टाइम ही लगाती हूँ। शाम के टाइम में बस ऐसे हलवा बना दिया या फिर कुछ भी ऐसा बना करके उनको भोग लगाती हूँ, लड्डू वड्डू बना करके रखती हूँ या फिर। और आज ना मैं गुड़ का ट्राई कर रही हूँ क्योंकि मैं सोच रही थी कि चीनी है ना कम करूँ मैं भी, तो मैंने सोचा है कि मैं गुड़ का बनाऊँ। वैसे मैंने आटे का तो कई बार खाया है ना गुड़ का, लेकिन है ना ये बेसन का मैं पहली बार बना रही हूँ और सच में इतना अच्छा बनाता ना, मैं आपको बता ही नहीं सकती हूँ, इतना अच्छा बनाता है। अगर आप भी है ना सोच रहे हो ना चीनी छोड़ करके गुड़ स्टार्ट करने की, तो आप है ना हलवा बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा बनाता है। और जब भी पानी डालो ना तो गैस को ऑफ़ कर दो, उसके बाद में आप पानी को डालो। इससे ना हलवे में ना बिल्कुल भी गांठ नहीं पड़ती है। तो मैंने इसी तरह से बनाया था और बहुत ही अच्छा बना था। और ना मेरे पास कमेंट भी आया था कि आप लड्डू गोपाल जी की सेवा पूजा कैसे करते हो, उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊँ। आपने कहा है तो मैं ज़रूर बनाऊँगी, लेकिन मैं यहाँ पर एक बात कहना चाहती हूँ कि आपके लड्डू गोपाल जी आपके घर में आएँ तो वो आपकी सेवा लेने के लिए आएँ। आप किन भावों से उनकी सेवा कर रहे हैं, वो भाव, वो सेवा, वो प्रेम लेने आएँ। तो आप है ना दू, दूसरे कैसे कर रहे हैं उसको देख कर के, मतलब वो ऐसे करते हैं तो हम भी ऐसे करें, ये सोच कर के आपको सेवा नहीं करनी है। हाँ, आप है ना जो दूसरे करते हैं उनमें से जो आपको अच्छा लगता है अपने अपने लड्डू गोपाल जी के करने की आपका मन है, आप वो कीजिए। लेकिन आपको है ना अपनी, आपके घर के अंदर जो है, हर घर में है ना एक जैसा नहीं होता है, तो है ना आपके घर में जो चीज़ें हैं आपसे ना वो लेने के लिए आए, प्रभु ने आपको जो दिया है उसकी सेवा आपसे लेने के लिए आए। तो इस बात का आप सेवा करते समय हमेशा ध्यान रखिए। आपको अपने बच्चे को कैसे प्यार देना है, कैसे सेवा दे करनी है, ये कोई दूसरा बताएगा क्या आपको? नहीं, आपको जैसे मन हो, आपको जैसे टाइम हो, जैसे आपको करना है वैसे आप करिए। हाँ, लेकिन आप है ना दूसरों को देख कर के सीखिए, पर सेवा आपको कैसे करनी है, आपको कैसे उन्हें प्रेम देना है, कैसे क्या करना है, ये आपका खुद का मन होना चाहिए, आपका खुद का भाव होना चाहिए। वो तो आपने सुना ही होगा कि पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो न भक्त्या पृच्छति तद अहम भक्ति उभृतम अश्नामि प्रत्यात्मन है। मतलब कि भगवान सिर्फ पत्ते, फूल, पुष्प और थोड़े से जल से ही खुश हो जाते हैं। उन्हें कुछ बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं चाहिए, बस जो आप चढ़ा रहे हैं वो भाव के साथ होना चाहिए, प्रेम के साथ होना चाहिए, भक्ति के साथ होना चाहिए। तो चलिए अब इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। कोई भी कमेंट है, कोई भी सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स के थ्रू मुझे कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।